यो इन गुंसरोंट कैसे हैं आप तो आज अपन स्टांट करने वाले एक नर्च आप जिसका नाम इंद यो है कि इस है कि में अगे वात कर रहें हीत की बात करते हैं वात करते हैं स्टांट करते इसकी बात करें तो जब हमारे हाथ को रब करते हैं कि हमारे हाथ में कुछ वामनेस की आरी कुछ गरम-गरम सा फिल हो रहा है करें तो हम देखते हैं कि सब्सक्राइब करें तो आपने जब से अपनी साइकल को साइकल में एर भरी होगी तो आपने देखा होगा जब अब उसको प्रेस कर तो आपकी साइकल में हवाद बढ़ जाती है पर आपने जब उसके बेरल को आप लागे देखा हो तो आपने उसको दुड़ा गरम वीत किया होगा ठीक है अब इन सभी केसे में क्या हो रही है हीट जन्रेट हो रही है अब हीट क्या है कि या तो मेकेनिकल पर सी औरी यह ये ये लेक्त्रिक मतलब इलेक्टिकल एनरजी जन्रेट हो रही है कि अपन बोल सकते हैं कि जो हीट है एक्चुली में वह या तो वर्क करने से आ रही है कि मैंने उसके कुछ वर्क किया ठीक है या फिर मैंने उसको कोई और टाइप की अनरजी प्रोवाइड दरी जिसकी वैसे वह मुझे मिल रहा है य मैंने दीनरजी कोई और फिर मैंन ऊसको प्रियट दरेए दाव मुझे जो हम क्या बोलते है इंरजी ज Voilà एक का ओक आए जैसे कि मैंना बसकी बात बते तो क्या मैंने अपने हाथों को रड़ धिया तो मैंने आपने हातों कि अचुली में में फ्यानिकल्स बदक किया है क्या अगर है और उस मेकेनिकल वर्ग की वज़े से मुझे मिली है बात करो इसकी बात करो बंडिंग बंड कोल इसके बात करmaj बात करने कोन सह देनी पड़ी है पहले हीट इनर्जी देनी पड़ी है जैसे किThis को दी एक हीट एनर्जी की वैसे उस कौल केंदर क्या हुआ कुछ प्रोसेस वा जैनी कि दिले हैं मैं bigger और मैं पंप की तो पंप मैंने क्या दिए अब चलते थोड़ा माइक्रोस्कोपिक लेवल पर कि माली जिए मैंने पर अबजेक्ट का पीस है अब हर ऑब्जेक्ट इस युनिवर्स में हर एक ऑब्जेक्ट की बात करें तो हर एक ऑब्जेक्ट किससे मिलके बनावाएं मॉलीकूल से में बनावाएं उसमें बहुत सारे मॉलीकूल हों तो और युझा इस तरफ कोई तरफ को यह राग्यादम डारेक्शन की और इदर जाए कोई आपस में तक रहा रहा है को यह नहीं तक रहा रहे कि किसी आपजेक्त कर बात करें तो वह किसे मिलके बना मॉलीकुल से उते हैं लोगें रहने रेंडम मोशन वह गरते हैं जब धूसरे को एक ब्रकर दरेक्ट करते हैं चैसे और आपन भी आपन कि स्केस्ट कर रहे हैं अब जब रैंडब मोशन कर रहे हैं तो साथ-साथ में कहले हैं एक सोफ समय क्लुष का एक मॉलिक्विट के पास एक एनर्जी ऐसे एनर्जी इसके civils और चीह एंटाइट गार्ट के पास क्या है थे आपस में रैंडम उचन के पास क्या है जानती है कि मोशन के वैसे जो एनर्जी होती है वह कौन सी होती है काइनेटिक एनरजी थी को है काइनेटीक गहां दूसर यह बॉलिब उसके क्या कर रहे हैं चोंड ma इसके पास क्या है पोटेंशे एनरजी दूसरे पास एक पूटेंशल पारेक्शन घ मैं मैं मिल रही हो एनर्जिस एनको को मतलब नहीं इन्य स्टेट और चौरत यह क्या सबगी हुआ इन दोनों का सम इन दोनों का सम ही बिलकर क्या बन जाता है टोटल इंटरनल एनरजी के वजह से बॉड़ी के पास है खुद की ही इनरजी होती जैसे कि अगर हम यूमन बॉड़ी की बात करें तो जब भी आपने देखा होगा थर्मामेटर लगा के तो थर्मामेटर आपको सभी बॉड़ी के इनडनल गित्राइज़ किसवाज से ऊब्लाइज एं जब्लस जा प्राइज उस प्रोडी में कि सब्लूब कर रहा है ज़ाया हुँआ दूसरी ज़गर से अल तो उससे जाधा बढ़न जाता है कि यह और इनर्जी बढ़ जाती है तो तो हम बोलतें कि हमें फीवर हो गया है कि नॉर्मन टेंपरेचर है नाइंटी फैरनाइट अगर उस से जब जाता है यह नाइंटीन डिग्री हो गया यह 101-102 गया तो हम क्या बोलते हैं कि सरे हमें क्या गया है बुखार हो गया है सब बूलते हैं वैसे हम जैनल ऑब्जेट के अगर बात करें तो उसके अंदर की इं दुखेंग एक ट्रेश्य फॉर्ब्सेट कृइस गर्ते हम घ्सक टूर्श्य कॉडिलंग ऑग्न की अग्रती हे दिद्षाध क्या हो गया था है एक वह क्वोडी जितनी बूक्द आर्ली होगी मोलंदेच पास ठीक अब एक चीज यहां पर मैं जानने वाली है वह होती है कि जो हीट एनेर्जी वह हमेशा कहां से कहां होती है एक और यह ग्लास रख दिया है ठीक है और एक और यह ग्लास है ठीक है जो कैसा है एक दम पोड़ अब मैं इस ऑत में से और मेसे यहां पर किसी जार में कैसा करदो कि इनको मिक्स कर दूं ये एक तम ही को अब इन दोनों को मिक्स कर दो मैं देखुआं कि दोनों सब्सक्राइब करें दोनों के बीच में किसी टैंपरेचर पर होगा इन दोनों के बीच के किसी टैंपरेचर होगा यह एसा क्यों हो है कि जो होट बोडी है उसने अपनी एनर्जी कांव ट्रांस्मेट कर दी है इस बाइब कर लिए जैसे कि हम देखते लिए कि बड़ी कोई रौड है आइरन रोड है ठीक है आइरन रोड को यह आप घर पर बात कर लिए इस पैचुला की जो आइरन स्पैचुला होता है उसको अगर आप कभी सब्सक्राइब बना रहे हूं तो उसमें देखेंगे कि जब एक तरफ से गरम होने लगता है जहां से आप पैन में लखेंगे और थोड़ी देर पर यह वाला जो पॉर्शन आना यह लिए आपको क्या है गरम फीन होने लग जाएगा ऐसा क्यों कि जब आपने उस पैचुला को गरम मती देल में डाला तो पहले यह पार गरम हुआ पर यह ठंडा था अब क्योंकि यहां पर टेंपरेचर में डिफरेंस है सब्सक्राइब कर दिए और यहां पर यहां पर क्या आपनी जो इसने अब्सक्राइब कर दिये आगे और इस पार नहीं क्या कर रहा है उस एब्सकों कर लिया है ठीक है और यहीं जो एनरजी एक जगह से दूसी जगह ठोभ रही है जोले में हम चैनल एंइस को हम क्या बोलते हैं और आपको बहता हैं जैसे यह आइरण रटाजिक यही आभड़ी वह द्सक्राइब सब्सक्राइब कर दिया जब क्या करेंगे जबाब उसको टॉट्स करेंगे यह हौट मैटल है इसको आपने एक तरफ से तो गरम पार्ट तो गया था रेड़ हॉट था और यह वाला एक थब एक तक लिए तक फॉट लिया ठीक है जहां पर भी आप इसको भीड कर रहे थे तो जब आप इसको टॉच करेंगे इसको टॉच करेंगे तो यह बॉडी क्या करेंगी हमारी बॉडी पे और योगन करेंगें नूगे एनरजी इस वॉड़ी से हमारी बॉडी में एनरजी टॉट हो रही है यह और यह बात करें तो हमारी बॉडी से राद में जाएगी इस रोड में एनर्जी चली जाएगी हमारे हाथ से उस बॉडी में बात करें हमारी बॉडी इसकी सिंपल साथ बहुत साफ कि पर तो जों चैनल को और की आयुकल वाता है कि सीच्टिय को अघ्राइब कर रहे होता है इंस दोनों एनरजी की वज़ेसे से उस प्जेक्ट के पास क्यों और इसके पास क्यों होती है और यह दोनों के संपों ग्तल में इंचेल पुर्टाइब इसके बाद हमेश्य केछ एननरजी है कि हीट इनरजी वह कहां सै कहां होती है कि इसाट जिसके भी पास इंटेलो जाएगी कहां उपर और अगर कोड़ वाड़ी है तो क्या करेगी जो होट आला पार्ट है उससे एनर्जी इब्जॉब करेगी यह यह माल लीजिए कि जैसे दूसरा एक्जम्पल लिए कि कोई ऑब्जेक्ट है जो कैसा है गरम है अब मैं जब उसको जाकर टच करूंगा तो जो हॉट बॉड़ी है वो क्या करेगी एनर्जी है में उसके बाद जाए एनर्जी है और जब मैं उसको टच करूंगा होट बॉड़ी घ्रन से थे इनर्जी को इद्जॉब करेगी जंब हो कि उसियुद जो है निकल करका एक टोड़ वाड़ी में फ्लोग हो जाएगा ठीक है तो डेखिएशन की बात करें ही एनरजी की है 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 इस इस अधिशन है इस बात किया है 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 इंटनल है इस इंटनल एनरजी ऑफ मॉलेक्वल्स आफ करनेट करके चलना जो मैंने बाद बता है कि मॉलेक्वल पर कि हीट के इंटनल है कि इसकी मॉलेक्वल्स की और जो मॉलेक्वल्स है वो क्या बना रहे हैं इसी में एक चीज़ हमने पड़ी हो कि जो है इस भूब्स आपकी डेप्रिमेशन हो जाती किसकी हीट की ठीक है अगर हीट की यूनिट की बात करें जो नेक्स आपिक आता है वह आता हमेरे पास यूहेट अब जैसे मैंने बोला कि हीट क्या है हीट इस दापाउम आए एनरजी आप ओण है अगरी है तो नेयुक अईनरजी को थे चीज़ जो होती है किसकी है तो फीक है आपटी इनजिक है इस और भी इस इस पूर गीट की जूल और ठीक एक रिलेशन जो आपको याद रहना चाहिए वो यह कि वन जूल जो होता है कि वह कितना होता है सर्व उतना टैम की पावर सेवें अर्भ के बराबर यह रिलेशन हमें याद रहना चाहिए यूकि प्रॉब्लम हमसे पूछे जा सकती है कि वह सीजेस यूनिट में और एसा यूनिट में हमें आंसर बताईए तो यह दोनों हमें लिखना पड़ेगा ठीक है एक छोटी चीज की वाई सर्वन जूल एक यूनिट वर होती है जिसको बोलते हैं कैलोरी ठीक है तो कैलोरी क्या होती ही बच्चों जो एक कैलोरी होती है वह होती है 4.186 जूल के बराबर जिसको हम 1.186 जूल के बराबर यह इसको हम 4.2 जूल भी लिख देते हैं ठीक है तो इस आर दो यूनिट फॉर हीट की क्या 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 यूनिट होती है है ठीक है तो यह सब था किसके बारे में प्रीट के बारे में अब चलते हैं अगले कॉंसेप्ट में जिसका नाम है कॉंसेप्ट ओफ एम प्रेचर कि अगली चीज़ पर आते हैं अभान जो था कंसेप्ट ओफ तरह कि अभी जैसे हमने देखा कि जो हीट है वह कहां से काव फ्लोव रही थी होट बॉड़ी से निकल रही थी और बॉड़ी क्या है उसको अपनी तरफ गें कर रही थी होट से एनर्जी ट्रांस्मिट होई थी और कोड़ वाली उसको यह कर रही थी तो जो बॉड़ी ऊजोने होट क्यों निकल रहे है जो बॉड़ी में एकने हीट दे रही है उसको हम बोलते है अायर तंप differentiate और जो पॉड़ी उसको कम्त में क्यों कि क्यों क्यों होगी इसपर लोगी कि लोज़कhat लॉज़की यहां वहीश कर रहा हूं रैकिर हाया बॉडी है और जो एनरजी ट्रान्समिट कर रही है जो heat energy निकाल रही है जो energy impart कर रही है दूसरी बाड़ी को उसको क्या बहुत है हो किसमे है higher temperature पर और जो उसको gain कर रही है वह किसमे होगी lower top temperature पर होगी अब जरूरी नहीं है कि हो cold body है वो मेंशा इंपार्ट मतलब गेन करेगी अगर मालीजिए उस cold body से और भी जदो कोई cold body हो ठीक है यहां पर मैंने clean body यह एक body यह एक body यह एक body यह 100 degree पर है यह 50 डिगरी पर है जिक है तो अगर इन दोनों की बात करें इसकी और इसकी इसको छुपा देटें लिए पर एक लिए इसकी बात करें तो यह 100 डिगरी सेल्सियस पर यह 50 डिगरी पर है तो इन दोनों का कौन ज्यादा temperature पर है यह कौन ज्यादा hot body सर आप बोलोगे यह वाली hot body है और इसके comparison में यह कैसी है सर यह cold body इसका temperature क्या है इसकी heat क्या है कम है तो energy का से निकलेगी और यह क्या करेगा इसको गें कर लेगा तो हीट किसने इंपार्ट करें तो यह किस पर होगा सर यह और यह किस पर होगा सर यह ओगा लोगा इसको चुपा देते हैं इन दोनों की बात करते हैं यह 50 डिगरी पर यह जिरो डिगरी पर यह कहां पर होगा सर यह तो और भी ज्यादा सकते हों इंपरेचर पौसिबल पर इसको लोगेसि यह यह जो अबजन होगा नहीं कर देगा रही है नहीं कर लेगा तो जो जबजेग किसी और त्लिग और सकता ओकी बाने पार्ट भी कर सकती और हीट रिसीब कर सकते डिपेंडिंग अब वह कौनसे टेंप्रेटर पर है अब यहां पर यहां पर किया है जैसे पहले बात कर आप अब देखा कि जो दूसरे से क्या कर रहे थे और उनके पास दो तरह के अनरजी जिसको उने कंबाइड करके क्या बोला इंटरन अनरजी ऑफ दी सिस्टम ऐसे अगर यहां बात करें तो जो होट बोड़ी हो जब एनरजी देती है किसी ऑब्जेट को तो वह क्या कर रही एक्चुली में जो अनि के बात करें अर्षों मोली क worrying मशल दम चान बास है यहां पक्रोला पर करेंगी जब इसको एंर्जी देंगी क्या होगा जो मॉलीक्यूल्स है एनर्जी गेन करेंगे जब एनर्जी गेन करेंगे तो यह क्या करेंगे और ज्यादा मस्ती करेंगे तो यहां पर होता है कि पहले कि गर्में शांट बैटे थे इनको भार से किसीन आके नर्जी दे दिया इनसे बोल दिया तो पीजा बाट लिए घर पे तो यह क्या होगा खुशी में पागल हो गया उदर नाशने लग गए तो पहले जो एक्दम कर रहे तो इदर से और गया काम किया बैठ रहे ठीक है जी क्या होगा है चाहिए जब बैब्रेशन ज्यादा हुआ तो इनके बीच में क्या होगी जब तक्कर जादा होगी तो इसका टेम्प्रेचर मिंक्रीज होने लग गया है इसा पर थे होग धिर बढ़ घ्र टेम्रेचर भर अने छोता है जब अधरसे मिलीए पाल मॉल्यकुल्स थे उनके बीच में क्या हो गया मौशन और भी जाधा तेज हो गया जो पॉइसका हो गया तो इनके बीच का मोशन तेज हो गया और पॉटेंचिन इनरजी सब बार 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 गया दूस्रें कॉंटेक्ट में जाया कि उनके बीच के जो चैनल चाहे एक गरम होने लग जाएगा और जो अबजेट एकने निकाल रहा है जब निकालेगा तो पहले बहुत तीजी से मूफ कर रहा था वो धीरे-धीरे-धीरे क्या हो जाएगा अब यज़ के लग झांगा और उस तैंपरेचर तक जहां तक कि उसका क्या आजाए वो तेंपरेचर नहाजए जहांपर वो इपनी इंपरेचर सकता है यहां बोलता नसे बाहर की बाढ़ी को इंपरेचर पर नहां आ जाए तब तर प्रहद इन unique energy को जब लेता रहता है तो यहां जी क्यूंक्स व इन क्या मॉण typically क्ने के डाट्टीट्ट्ट्थ वह है कि यह दूरी पास कितनी हीट Вот यह सिंपली बोलते हैं कि वो यह बताएगी कि फर्म स्टेट कि भाडशाब है या कोड़ है तो यह बता रहा है मुझे कि उस बादेब्स कितनी हीट उसके पास टीक जब की टैंपरेचर मुझे क्या बता रहाै टैंपरेचर मुझे सिंपल ये मता रहा है कि object है या उसको कोई मतलब नहीं है object के पास कितनी हीट है एनरजी हो सिंपल ये बताएगा कि object क्या है hot है या एक ठीक तु से अज़िटा रिक ये इस को आई it is the quantity which tells the thermal state which tells the thermal state which tells the thermal state of a body that is degree of that is degree of hotness or coldness degree of hotness or coldness of a body will stop and it also determines determines the direction of flow of direction of flow of heat of heat when two bodies when two two bodies at different temperature at different temperature are placed in contact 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 this is the definition for temperature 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 quantity we have to tell the body is hot or cold that is simply the thermal state of the body okay अब जब यह मुझे यह बता रहीं कि बोल्डी होट है यही बिद्द को यहीं बताए इनर्जी आफ बहलें जिसके पास ज्यादा ही डान्जी वह लोग इनर्जी वाली बॉडी भॉडी पत पर क्या जाएगा हीट फ्लो होगी ठीक है तो जैसे हमने पढ़ा था फंडेमेंटल यूनिट्स वैसे टेंपरेचर की जो यूनिट है वो फंडेमेंटल यूनिट है और वो क्या है कैल विन यूनिट्स की बात कर रहा है टीके तो जो एसाई यूनिट है जो बहुत ही जादा फेमस है जिफों जानते हैं चल्सियस के नाम से और यदि हैं इस पर फेलिंग करते हैं या दिग्री फेरें के लिटेंगे लिए पर ध्यान देने वारी बाते हैं स्वार फेरेनाइट के साथ हैं और भी दूसकर डिग्री यूज करते हैं यह जो मैंने छोटा सब्सक्राइब नहीं उनसे पहले इसको हम बोलता है डिग्री टीटा जो फंडमेंटल यूनेट है जो जानते है उसमें यूइड ऑज दो अग। सब्सक्राइब करेंगे तो सब्सक्राइब करेंगे तो सिंपल सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे क्या करना पड़ता उसमें 273 केल्विन करना पड़ता है यहां बोल दीजिए कि सिंपली 273 एड कर दूंगा जब मैं किसी तेंपरेचर पे तो वो किसमें हो जाएगा तो मैंने यह बोला था ना उसमें 273 एड कर दूंगा तो क्या जाएगा तो मैं लिजाना है तो तो 73 प्लस 5 कितना हो जाता है 78 तो मेरे पास क्या जाएगा कैविन में कंवर्शन हो जाएगा सिमिलली इसी की तरह का अब फैरनाइट की बात करें तो फैरनाइट का फॉर्म में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है इतना भी नहीं है ठीक है फैरनाइट का फॉर्म लग क्या है सी बाइब नहीं प्लेगे का हुआ है सब्सक्राइब नहीं है सब्सक्राइब का फैरनाइट में जानेगा तो कुछ इस तरीगा फॉर्म ला होगा अब मालीचे जैसे वो फॉर्म ला दिया वार मुझे एक्जाम्पल इस बार मुझे फाइव डिग्री सेल्सियस को किस में करना है फैरनाइट में करना है तो मैं वैडियोस पुट कर दूँगा फाइव डिग्री अपॉन फाइव एकोस तो एफ माइनस थाटीडू अपॉन नहीं तो इससे कैंसलर हो जाएगा ना बचेका पन नाइन माइनस एफ माइनस थाटी तो इस थाटीड उदर चला जाएगा तो कितना आ जाएगा इसको और इस फॉर्मल सक्षा तो फैरनाइट एए जो फॉर्मला है यह गाला जाता है जिसक की वैलू चाहिए वो निकाल और जा सकती क्यासा है तो यह तो था यह वाला अब उसमें मुझे यह भी एड़ करना है तो यह कैसे होगा यह होगा ऐसे केल्विन माइनस 273 अपॉन 5 अब इससे जिसका भी टेंपरिटर निकालना होगा आप इसली निकाल सकते वह यह कंवर्शन था कैसे सब्सक्राइब और यह था सब्सक्राइब और यह था सब्सक्राइब कर दीजिए यह आपका फॉर्मुला बन गया किसके लिए फैरनाइब सब्सक्राइब कर दीजिए यह था सब्सक्राइब कर दीजिए यह था सब्सक्राइब के बारे मां जाना है कि यह तो गया कंवर्श न की एक यूनित से दूसरी निके जाना है तो कि जो ऐसा ऑट है वो हैं तो से के अलावब दो कॉमन पापॉलर उने चाहरे से इस है अगर केल्विन की बात करें तो जो कैल्विन स्केल है वो सबसे ज्यादा यूज होता है क्यों कि इसकी रेंज है वो सबसे ज्यादा है जैसे कि अगर हम बात करें करें से जो जीरोगीं होता है इसको थो दो जो है सब्सक्राइब क्यूंकि उस तैंपरेशर प्रेश्य कंद्स में प्रेशर और वॉल्यमि प्रेशु तो और नियुक्त तक अए गया वजादा वालिव इसे इसको बोलता है एक यह जाता है कि वह टेंपरेचर बताइए जहां पर किसी भी गैस का प्रेशर और जीरो होगा किसी भी प्रेशर का प्रेशर या वॉल्यूम लिए नीचे उप्शन होंगे तो आप महान लिख सकते हैं यह फ्रेशर है वह बॉल्यूम आ हाँ जहां पर क्या होंगी अगर हम करें कैल में कोई बी नेगेटिव नहीं है जब कि अगर हम बात करें हमारे celsius scale की या Fahrenheit scale की तो उसमें negative temperature possible है जैसे हम बोलते है minus 50 degrees Celsius या इतना temperature हो गया है ठीक है तो Kelvin scale में ये possible नहीं है जो Kelvin scale है वो 0 Kelvin से start होता है और आगे positively बढ़ता जाता है पर Celsius of Fahrenheit में ये possible है जैसे कि अगर मैं बात करें तो Celsius में कितना temperature होगा सब C plus 273 और Celsius कितना आजाएगा सब minus 273 degree Celsius जो सबसे minimum temperature negative जा सकता है वो है minus 273 degree Celsius इसके नीचे की हमाने पास पर ही formula भी है नहीं फिलाल ठीक है तो हमारा जो सबसे lowest temperature जो possible हो सकता है वो है 0 Kelvin Celsius में बात करें तो हो जाता है minus 273 degree Celsius जैसे अगर 100 degree Celsius की बात करें जहां पर water boil लगता है ठीक है तो 100 degree Celsius की बात करें तो यह वो point है जहां पर water boil होता है अगर Kelvin में बात करें तो इसमें 100 कर देंगे अपन के एक कुल स्थी प्लस 273 जैसे के बरावर हो जाएगा सरी हो जाएगा कि 1 degree Celsius कितना हो जाएगा सर 1 degree Celsius कितना हो जाएगा इस में इसको माइनस कर देंगे तो हमारे पास किसकी वेल्यू आजएगी वन डिगरी किसकी जो मैंने फॉर्म लेगा था अभी आपको फैरनाइट वाला अभू कैसे इस बात को जानना जरूरी है यह तो दिया हमारी किसकी इसके बराबर था माइनस 273 के बराबर था तो जब उसको सिंप्लिफाय किया है तो हमारे पास यह फॉर्म ला आगया भी तो मैंने आपको रिवर्स प्रोसेस बताया कि अगर हमें 0 डिगरी केल्विन के टेंपरेचर निकालना हो तो कितना होता माइनस 273 डिगरी होता पर सा अगला टेंपरेचर उसके निकाला तो उन्होंने देखा कि तेंपरेचर क्यानी केल्विन और सेल्सियर स्केल में हमेशा कितना का डिफरेंस रहता है 273 का डिफरेंस रहता है अब आते हैं आपन किस पर फैरणाइट स्केल पर है अब है अब जैसे मैंने बता है कि जीरो डीली क्याल सुल्वें पे को हम क्या बोलते हैं आइस पॉइंट बोलका है आइज जीरो पॉइंट नहीं मैं है हमारा जीरो डिफरी सैसर जीरो डी डीली रीज यहां पाता है नहीं हुन है और इसी हुर्ह करद फैर नाने के लिकेए तो कितना ऑजाएगा सर वह हो जाता है कितना 273 Kelvin जैसा भी हमने आपके देखागा तो यह आइस पॉइंट के बराबर होता है 273 Kelvin के बराबर होता है क्योंकि अभी आपने देगा है कि 0 degree Kelvin minus 273 होता है तो जो 0 degree Celsius होगा वो कितना हो जाएगा Kelvin के बराबर हो जाएगा Kelvin equals to T plus 273 कि अगर यह 0 गें तो केल्विन कितना हो जाएगा 273 Kelvin तो 0 degree पर 273 Kelvin और अगर फैरनाइट की बात करें तो वह जाता है 32 degree Fahrenheit यह वह temperature है जहां पर water किसमें होगा ice form में होगा ice point है यह ठीक है फैरनाइट में 32 degree Kelvin में 273 और अगर सेंटेग्रेट में बात करें तो 0 degree centigrade अगर ऐसे ही हम boiling point की बात करें तो boiling point की बात करें तो boiling point कहां होता है celsius में 100 degree celsius के इसमें अगर add करें तो 100 plus 273 को कितना हो जाता है कि अगर अगर बात करें कि इसके फैरनएट की फैरनएट में यह कैल्विन में होई है celsius में है सब्सक्राइब करें तो इसके और इसके रीडिंग में तो बड़ा सा डिफरेंस है कि जो केल्विन और जो सेंटीग्रेट का जो स्केल है कढ़ा जो सेंटीग्रेट के जो सेंपर डिफरीट कल है क ये जो डिफियंचहान है हुंस्य। बात करें, तो महा लेकर तो हो, Kelvin, and Celsius जो scale है मारे पास, scale have 100 equal divisions, divisions वो देख भी पारहे हैं, 0 से 100 आरहे हैं, ice points और boiling point के बीच के difference को यह इंग क्या बोलते हैं, scale बोलते हैं, और इस scale की range कितनी है, 100 की, 0 से 100, 273 माइनस 3, 73, 100, पर अगर हम बात करें, Fahrenheit scale की बात करो, तो यहाँ जो divisions होते हैं, अगर आप इसको इसमें से माइनस करेंगे, प्राप देखेंगे, इसमें कितने divisions हैं, 180 equal divisions है, 180 equal divisions है, ठीके, तो Fahrenheit scale को याद करने हैं, कि Fahrenheit scale में कितने divisions होते हैं, 180, Kelvin और Celsius scale में बराबर divisions होते हैं, that is, 100, ठीके, इसी basis पर हमने formula निकाला था, F-32 upon 9, ठीके, वो इसलिए, कि अगर मैं Celsius से Kelvin scale की, एक डिगरी की बात करूं, कि एक Kelvin ये एक degree Celsius कितना होता है, तो मैं तोड़ा यहां पर side बता देता हूं आपको, कि अगर मैं बात करूं, one degree Celsius की, one degree Celsius की बात करूं, तो वो हो जाता है, five by sorry, five by nine, five by nine degree Fahrenheit के बराबर, one degree Celsius is equals to five by nine by, five by nine by five degrees Celsius is nine degree by five degree Fahrenheit, ठीक है, यह मैंने बता ही है कि अगर zero Kelvin की बात करें, तो absolute zero होता है, यह relation है, one degree किसके बराबर होता है, nine by five degree Fahrenheit के बराबर, और इसी को जब हम solve करते हैं, तो हमें relation मिलता है, c by five जो मैंने आपको बता है था, Celsius से Fahrenheit में जाना हो, तो c by five equals to f minus 32 by nine, ठीक है, तो यह सब था आपकी किसके बारे में, concept of heat और concept of temperature के बारे में, next class में मिलते हैं, और हम बात करेंगे इसी चेप्टरन आगे, anomalous expansion of, जो solid liquid है, gases के बारे में, तो hope आपको आज का समझ में आया होगा, मिलते हैं, next class में have a great day.